आज से 11 साल पहले सन 2011 में इंग्लैंड की राजधानी London में एक रात पुलिस गश्ती पे थी। तभी एक पुलिस वाले को सड़क के बीचों बीच काफ़ी सारा धुआँ दिखाई देता है। धुएँ का थोड़ा पीछा करने पर पुलिस को एक गाड़ी दिखती है जिसके अंदर आग लगी हुई थी। पुलिस तुरंत फायर ब्रिगेड को कॉल करती है। आग बुझने पर पुलिस को दिखता है कि वो एक ब्लू कलर की मर्सिडीज कार है, जिसके अंदर थैंकफुली कोई नहीं बैठा था। तभी पुलिस को लगता है कि ये शायद चोरी की गाड़ी होगी या फिर किसी ने किसी से बदला लेने के लिए, उसका नुकसान करने के लिए इस गाड़ी में आग लगाई होगी। पुलिस फिर भी किसी आइडेंटिटी कार्ड की तलाश में गाड़ी की तलाशी लेती है। गाड़ी की तलाशी के दौरान एक पुलिस वाला गाड़ी की डिग्गी खोलता है और गाड़ी की डिग्गी खोलते ही उसको दिखती है एक लाश, जहाँ पुलिस को लग रहा था कि ये छोटा मोटा crime होगा, ये केस बन चुका था एक Murder का। तो किसकी थी ये लाश और इतनी बेदर्दी से उसे क्यों मारा गया? देखते रहिए ऑन cold crime. लेकिन उससे पहले I welcome you and thank you इस नए चैनल को इतना ज़्यादा सपोर्ट करने के लिए। आप सभी की एक कॉमन डिमांड थी कि मैं थोड़ी लंबी वीडियोस बनाऊं। So I am back with a new case और पूरे इंटरनेट पे हिंदी में बनी इस केस की ये पहली वीडियो है। लेकिन अब मेरा सजेशन है आप लोगों को ये कहानी सुनते हुए ग्रैब अ कॉफ़ी, क्योंकि ये केस डेफिनेटली आपके होश उड़ा देगा। क्योंकि गाड़ी के अंदर लाश इतनी बुरी तरह से जल गई थी कि लाश के ऊपर एक कपड़ा नहीं बचा था। लाश के हाथ पैरों की पोजीशन कुछ ऐसी थी जैसे किसी रस्सी से उनको बांधा गया हो, लेकिन आग के साथ वो रस्सी भी जल चुकी थी। पूरी गाड़ी को अच्छे से देखने के बाद पुलिस को कोई भी वेपन, कोई भी आइडेंटिटी कार्ड, कुछ भी एविडेंस नहीं मिलता। अब पुलिस के पास सिर्फ दो इन्फॉर्मेशन थी, ब्लू कलर की मर्सिडीज और गाड़ी का नंबर। जब पुलिस गाड़ी के नंबर की इन्फॉर्मेशन निकालती है तो पता चलता है ये गाड़ी 18 साल की amandeep कौर के नाम है। और इस सारी इन्वेस्टिगेशन में अब तक सुबह के पाँच बज गए थे। तो सुबह के पाँच बजे लाइसेंस पे लिखे एड्रेस पे पुलिस पहुंचती है तो एक बूढ़ी औरत दरवाज़ा खोलती है। पुलिस पूछती है amandeep कौर कौन है और कहाँ है। अचानक सुबह सुबह पुलिस को अपने दरवाजे पे देख वो औरत थोड़ा घबरा जाती है, कहती है amandeep मेरी बेटी है, मैं उसको बुलाती हूँ। पुलिस दोनों को बिठाकर उनसे पूछती है कि amandeep की गाड़ी यहाँ से 20 मिनट की दूरी पे एक सड़क पे जलते हुए मिली, आपकी गाड़ी वहाँ कैसे पहुँची और उसने कैसे आग पकड़ी? अब तक पुलिस डेड बॉडी के बारे में उनको कुछ भी नहीं बताती। amandeep पुलिस को बताती है कि उसका तीन साल बड़ा भाई गगनदीप कल रात उसकी गाड़ी मांग कर ले गया था एक पार्टी में जाने के लिए, और उसने कहा था कि लेट नाइट पार्टी है, मैं काफ़ी लेट हो जाऊंगा, लेकिन क्योंकि अब सुबह हो ही रही थी तो उन्होंने सोचा कि आता ही होगा। पुलिस गगनदीप के बारे में और उनकी फैमिली के बारे में थोड़ा पूछताछ करने लगती है। amandeep बताती है कि वो 21 साल का है और वो इतनी सी उम्र में ही सेल्फ मेड करोड़पति है। ये बात पुलिस को क्लिक करती है। उसका अपना एक टीवी चैनल है, सिख टीवी चैनल।
TV.
उसके साथ साथ वो अपने फैमिली के बिजनेस को संभालता है जो कभी उसके पिताजी संभाला करते थे, लेकिन दो साल पहले उसके पिताजी का कत्ल हो गया था और वो कत्ल उनके बेस्ट फ्रेंड ने बिजनेस में घपला करने के बाद किया था। तब से उस घटना के बाद गगनदीप ही उनकी फैमिली को संभाल रहा है, साथ में वो ब्रिटिश सिख फेडरेशन का प्रेसिडेंट भी है। कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है और कोई भी दुश्मनी नहीं है। अब पुलिस का शक जाता है कि शायद वो बॉडी गगनदीप की हो सकती है और हो सकता है पैसों के चक्कर में या जेलेसी की वजह से किसी ने उसका खून कर दिया हो और उसी की गाड़ी की डिक्की में उसकी लाश डाल दी हो और सारे सबूत मिटाने के लिए गाड़ी में आग लगा दी हो। तो पुलिस फैमिली को अब बताती है कि उन्हें उस गाड़ी की डिग्गी से एक लाश भी मिली है। उस फैमिली के लिए ये बहुत बड़ा सदमा हो जाता है। अब यहाँ से तरह तरह के शक होने लगते हैं। कभी लगता है गगनदीप ने किसी को मार दिया, कभी लगता है कि गगनदीप को किसी ने मार दिया। और क्योंकि बॉडी की पहचान तो की नहीं जा सकती थी, इसीलिए सारा कुछ फॉरेंसिक डिपार्टमेंट के ही भरोसे था। पुलिस घर से गगनदीप का टूथब्रश और कंघा लेके जाती है, ताकि एक बार डीएनए से मैच करवाया जा सके कि ये लाश गगनदीप की तो नहीं। उसके बाद amandeep गगन के सारे दोस्तों को कॉल करती है और गगन के बारे में पूछती है। एक दोस्त सजेस्ट करता है कि इंटरनेट का सहारा लिया जाए। फेसबुक पे पोस्ट की जाती है, पूरे इंटरनेट पे भर दिया जाता है कि गगनदीप मिसिंग है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता। फिर जहाँ गाड़ी जलते हुए मिलती है, वहाँ आसपास इलाके के सीसीटीवी कैमरास को पुलिस एक एक करके खंगालना शुरू करती है। एक सीसीटीवी फुटेज से पुलिस को दिखता है कि दो लोग गाड़ी में आग लगाकर भाग रहे हैं, लेकिन वो पिक्चर बिल्कुल भी क्लियर नहीं होती। यहाँ तक कि वो फुटेज देखकर कोई ये भी नहीं बता सकता कि वो दोनों लड़के हैं या लड़कियाँ हैं। लेकिन एक चीज़ नोटिस करने वाली थी कि उन दोनों लोगों में से एक आदमी ने पगड़ी पहन रखी थी, ऐसी पगड़ी जैसी गगनदीप पहनता था। अब ये इन्फॉर्मेशन पुलिस फैमिली से शेयर करती है और पुलिस और फैमिली दोनों को लगने लगता है कि वो गगनदीप है। अगले दिन डीएनए की रिपोर्ट आती है, जो कार में मिली बॉडी और गगनदीप के टूथब्रश के बीच टेस्ट हुआ था और वो टेस्ट पॉजिटिव होता है। इसका सीधा मतलब था वो लाश गगनदीप की थी। अब ये इन्फॉर्मेशन पुलिस को फैमिली को देनी थी। अगेन फैमिली के लिए ये बहुत बड़ा सदमा था। माँ और बहन दोनों पुलिस से बॉडी देखने की रिक्वेस्ट करती हैं और मैं आपको बता दूं कि ओरिजिनल फोटोज पब्लिक डोमेन में है ही नहीं। इतनी भयानक फोटोज थी कि वो कभी पब्लिक के लिए आउट ही नहीं हुई। सिर्फ बॉडी का डिस्क्रिप्शन है जो बहन amandeep ने कई इंटरव्यूज में बताया है कि बॉडी की ऊपर की तीन लेयर्स ख़त्म हो चुकी थी। टूटी फूटी मुड़ी हुई हड्डियों के ढांचों पर सिर्फ मांस के टुकड़े थे और एक आंख पूरी तरह से अंदर धंस चुकी थी। देखकर लग ही नहीं रहा था कि किसी इंसान की बॉडी है। और फिर आती है गगनदीप की पोस्टमार्टम रिपोर्ट, जिसमें ये बात साफ साफ लिखी थी कि गगनदीप को जलाने से पहले काफ़ी मारा गया था। उसके सिर पे इतनी ज़ोर से मारा गया था कि उसका दिमाग सूज गया था और जिस वक्त उसे गाड़ी की डिक्की में डालकर जलाया गया था उस वक्त उसकी सांसें चल रही थी, क्योंकि पोस्टमार्टम के टाइम पर उसके लंग्स से राख मिली थी। इसका मतलब जब वो जल रहा था तब उसकी सांसें चल रही थी। अब सवाल ये था कि घर से खुशी खुशी पार्टी के लिए निकला गगनदीप इस हाल में कैसे पहुंचा और वो दो लोग कौन थे जिन्होंने गाड़ी में आग लगाई। पुलिस जगह जगह के सीसीटीवी कैमरा से गाड़ी को ट्रैक करने की कोशिश करती है कि गाड़ी कहाँ कहाँ गई। गाड़ी का सारा ट्रैक ट्रेस करने के बाद एक शहर का नाम आता है brighton. पुलिस गगनदीप की फैमिली से और दोस्तों से पूछती है कि brighton में कौन रहता है।
तो एक लड़की का नाम सामने आता है, mundill mahil। इस लड़की के बारे में और जानने पर पता चलता है mundill mahil 19 साल की एक मेडिकल स्टूडेंट थी जो गगनदीप की फ्रेंड थी और गगनदीप इसको काफ़ी पसंद करता था और फैमिली को उसके बारे में पता था। गगनदीप और मुंडल दोनों का ही एक कॉमन फ्रेंड था harinder shoker, और ये दोनों आज से एक साल पहले अपने कॉमन दोस्त harinder shoker की एक पार्टी में मिले थे। उस पार्टी में मिलने के बाद गगनदीप ने फेसबुक के थ्रू मुंडल को रिक्वेस्ट भेजी थी जो मुंडल ने एक्सेप्ट कर ली थी। वहीं से दोनों की बातें शुरू हुई। mundill mahil एक काफ़ी ब्यूटीफुल और इंटेलिजेंट लड़की थी और गगनदीप उसे काफ़ी इम्प्रेस्ड था, लेकिन गगनदीप की फैमिली को ये फ्रेंडशिप नहीं पसंद थी। गगनदीप की मम्मी उससे अक्सर कहा करती थी कि वो लड़की सिख ज़रूर है लेकिन वो रिलीजियस नहीं है, वो पब और क्लब्स जाती है, वो बॉयज़ के साथ हाउस पार्टीज़ करती है, जो कि सिंह फैमिली वाले ये चीज़ अच्छी नहीं मानते थे। इसीलिए वो अपने बेटे को रोकते थे कि ज़्यादा लाइकिंग ना हो। अब पुलिस brighton में mundill mahil के घर जाती है। मुंडल उस घर में आठ लड़कियों के साथ रहती है जो उसकी कॉलेज मेट्स ही थी। वहाँ पास में लगे सीसीटीवी कैमरा की फुटेज में गगनदीप की गाड़ी दिखाई देती है, जिसमें दिखता है कि गगनदीप की गाड़ी लगभग ग्यारह बजे के आसपास मुंडल के घर आई थी। अब पुलिस मुंडल से पूछताछ करती है। मुंडल बताती है कि गगनदीप अपनी कार लेके उसके घर के बाहर आया था और मिलके चला गया था और इसके बाद उन दोनों की कोई बात नहीं हुई। जब बहन amandeep ये नाम सुनती है तो वो पुलिस को बताती है जब गगनदीप कहीं मिल नहीं रहा था और वो गगन के फ्रेंड्स से कॉल करके पूछ रही थी तो amandeep ने mundill mahil को भी कॉल किया था और वो फ़ोन कॉल बहुत वियर्ड थी। सबसे पहले मुंडल ने कहा था कि नहीं, वो यहाँ नहीं आया। उसके बाद जब amandeep ने बोला कि मुझे दोस्तों ने बताया है कि वो तुमसे मिलने आने वाला था, तो उसने तुरंत अपना स्टेटमेंट चेंज किया और कहा कि हाँ, वो आया था और मुझसे बाहर से बाहर मिलकर चला गया था। जब बहन पुलिस को बताती है कि mundill mahil ने स्टेटमेंट चेंज किया था तो पुलिस का शक mundill mahil पे गहरा हो जाता है। पुलिस मुंडल के घर वापस जाती है तो मुंडल तब तक वहाँ से भाग चुकी होती है। पुलिस पड़ोसियों से पूछताछ करती है तो पड़ोसी बताते हैं कि दो रात पहले मुंडल के घर से कुछ आवाज़ें आ रही थी और पड़ोसियों ने दो लड़कों को कुछ भारी सामान डिग्गी के अंदर डालते हुए देखा था और उसने जब ये कुछ अजीब हरकतें देखी तो उसने गाड़ी का नंबर नोट कर लिया था। वो पुलिस को गाड़ी का नंबर दिखाता है, वो वही नंबर होता है जो गगनदीप की गाड़ी का था। इसका मतलब मुंडल के घर से दो लोगों ने कोई बाहरी सामान यानी बॉडी डिग्गी के अंदर डाली है। अब पुलिस मुंडल के घर वापस जाती है और उसकी सारी फ्रेंड्स से पूछताछ शुरू कर देती है। आठ लड़कियों में से कुछ लड़कियां कुछ इन्फॉर्मेशन देती हैं। पुलिस उनसे पूछती है कि दो दिन पहले यहाँ क्या हुआ। एक लड़की बताती है कि मुंडल और गगनदीप दोनों अच्छे फ्रेंड्स थे, लेकिन कुछ टाइम से दोनों के बीच में कुछ लड़ाइयाँ चली, जिसके बाद मुंडल हमेशा कहती थी कि वो गगनदीप को मार देगी। और उस रात मुझे नहीं पता क्या हुआ, लेकिन मुंडल ने हमें नीचे आने के लिए मना किया था और रात को ग्यारह बारह बजे के बाद हमें ज़ोर ज़ोर से सामान फेंकने की और चिल्लाने की आवाज़ आ रही थी, लेकिन क्योंकि मुंडल ने हमें नीचे आने के लिए मना किया था इसलिए हम में से कोई भी वहाँ नहीं गया।
दूसरी लड़की बताती है कि उस रात मुंडल नौ बजे के आसपास दो लड़कों को ट्रेन स्टेशन से पिक करने गई थी। पुलिस इस इन्फॉर्मेशन के साथ रेलवे स्टेशन पहुँचती है। वहाँ के सारे सीसीटीवी कैमरास खंगाले जाते हैं। एक फुटेज में मुंडल की गाड़ी ट्रेस होती है। अगली फुटेज में मुंडल अकेले एक स्टेशन की तरफ बढ़ते हुए दिखती है और तीसरी फुटेज में मुंडल दो लड़कों के साथ हंसते हुए बात करते हुए दिखती है, जिनको वो पिक करने आई थी। अब ये सीसीटीवी कैमरा की फुटेज काफ़ी ज़्यादा क्लियर थी उस फुटेज से जो वहाँ मिली थी जहाँ गाड़ी जल रही थी। पुलिस इस फुटेज से पिक्चर्स निकालती है और फैमिली और फ्रेंड्स को दिखाती है। फैमिली उनमें से एक लड़के को पहचान जाती है और फिर से इस केस में एक नया बवाल आता है। उनमें से एक लड़का harinder shoker था, जो गगनदीप का बेस्ट फ्रेंड था, जो हर रोज़ गगन के घर आता था, जिसको गगन की माँ अपना दूसरा बेटा समझती थी, जो काफ़ी गरीब था और गगन उसकी फाइनेंशियली मदद करता था। कभी उसके लोन्स उतारता था, कभी उसको कपड़े दिलवाता था और कभी उसकी नौकरी लगवाता था। और अब शायद गगन के Murder में उसका हाथ हो सकता था। ये फैमिली के लिए चौथा झटका था। amandeep पुलिस को बताती है कि जब वो सारे फ्रेंड्स को कॉल कर रही थी, तभी harinder shoker के पास भी amandeep ने कॉल किया था। और जब amandeep ने उसे बताया कि गगनदीप नहीं मिल रहा है तो हरिंदर जोर से हंसा। ये बात amandeep को बहुत बुरी लगी, क्योंकि वो उनका फैमिली फ्रेंड हो चुका था। उसके बाद भी वो गगन के ना मिलने पर हंस रहा था। तो amandeep को कहीं ना कहीं उस पर पहले से शक हो चुका था। पुलिस तुरंत harinder shoker के घर जाती है और उसको अरेस्ट करती है। उसको बिठा के पूछताछ की जाती है कि रेलवे स्टेशन पे ये तीसरा आदमी तुम्हारे साथ कौन था। वो बताता है कि तीसरे लड़के का नाम है darren peter और वो उनका दोस्त है। जब पुलिस गगनदीप के बारे में हरिंदर से पूछती है तो हरिंदर कोई भी जवाब नहीं देता। harinder shoker के स्टेटमेंट के बाद पुलिस darren peter नाम के इस लड़के को भी अरेस्ट करती है। darren peter के घर से पुलिस को पेट्रोल के कैंस मिलते हैं, जो कि सबूत थे गाड़ी चलाने वाले। अब ये केस उस टाइम तक काफ़ी बड़ा हो गया था और इंग्लैंड के न्यूज़ चैनल्स पर टेलीकास्ट होने लगा था विद फोटोज़। मुंडल का बचना अब मुश्किल था, तो mundill mahil पुलिस को सरेंडर करती है। मुंडल अपनी झूठी कहानी लेकर पुलिस स्टेशन आती है। पुलिस को बोलती है कि गगनदीप उसके घर आया था और वहाँ से चला गया था। उसके बाद उसे उसके बारे में कुछ भी नहीं पता, लेकिन क्योंकि वो सिख फेडरेशन का प्रेसिडेंट है तो हो सकता है कुछ लोग उससे जेलेसी रखते हों। पुलिस मुंडल के बारे में काफ़ी कुछ जान चुकी थी। उसका ट्रेन स्टेशन जाना, उसके कमरे से इतनी आवाज़ें आना, फिर उन दोनों लड़कों का कुछ भारी सामान अपनी डिग्गी में रखना और फिर डिग्गी के अंदर गगनदीप की लाश मिलना। अब पुलिस उससे सख्ती करती है। मुझे नहीं पता कि ये सच है या झूठ। अब मुंडल पुलिस को एक नया स्टेटमेंट देती है कि अब से छः महीने पहले गगनदीप बिना बुलाए उसके घर आया था। क्योंकि गगनदीप उसका दोस्त था, उसने गगनदीप को अंदर आने दिया। उसके बाद गगनदीप ने उसकी हेडलाइट ख़राब हो जाने की वजह से घर में रात में रुकने की बात की। मुंडल गगन को रुकने की परमिशन दे देती है और उसी रात गगनदीप अपनी कुछ लाइंस क्रॉस कर देता है और मुंडल से बदतमीजी करने की और मॉलेस्ट करने की कोशिश करता है, जिसके बाद उन दोनों की बहुत लड़ाई होती है। गगनदीप काफ़ी उससे सॉरी बोलता है, लेकिन मुंडल उससे बात नहीं करना चाहती थी तो उनकी छः महीने तक बात नहीं होती। पुलिस फिर धमकाते हुए पूछती है, फिर छः महीने बाद कैसे बात हुई? तो मुंडल अब एक नया बयान देती है। अब मुंडल पुलिस को बताती है कि उसने गगनदीप को कभी माफ़ी नहीं करा था और इसीलिए उसने छः महीने बाद उस लड़के को टेक्स्ट करके मिलने बुलाया अपने बेडरूम में और उससे पहले harinder shoker को और darren peter को, इन दोनों को अपने कमरे में बिठा रखा था गगनदीप को एक सबक सिखाने के लिए, टफ टॉक देने के लिए, मतलब उसे डांटने के लिए और दो थप्पड़ मारने के लिए। लेकिन वो मरा कैसे और कैसे उसकी बॉडी जल गई, ये सब उसे नहीं पता। पुलिस मुंडल की पूरी कहानी पे विश्वास करती, लेकिन पुलिस के पास उसकी रूममेट का ऑलरेडी स्टेटमेंट था कि उस रात मुंडल ने उनको नीचे आने के लिए मना किया था और उन्होंने काफ़ी शोर सुना था। इसके साथ पुलिस के पास मुंडल के पड़ोसियों का स्टेटमेंट भी था, जिनकी आंखों देखी थी कि दो लड़कों ने कोई भारी सामान सेम गाड़ी की डिग्गी के अंदर रखा है। अब पुलिस इन सभी के फ़ोन्स चेक करती है। पुलिस को mundill mahil के फ़ोन से गगनदीप को की गई चैट दिखती है, जिसमें मुंडल गगनदीप को मिलने बुला रही है और गगनदीप उससे कहता है कि हम तमीज़ से बात कर सकते हैं ना, तुम मुझे मारोगी तो नहीं। पुलिस को मुंडल के फ़ोन से हरिंदर को की हुई कॉल्स का और मैसेजेस का पता चलता है। एक तरफ मुंडल गगनदीप को 10-11 बजे के आसपास बुला रही थी और दूसरी तरफ मुंडल हरिंदर को 9 बजे के आसपास बुला रही थी, जिसमें हरिंदर का जवाब था, तुम चिंता मत करो, मैं उससे पहले पहुंच जाऊंगा। अब ये साफ हो चुका था कि गगनदीप को मुसीबत में फंसाने के लिए मुंडल ने ही अपने घर बुलाया। अब पुलिस को एक कॉल रिकॉर्डिंग भी मिलती है जो mundill mahil और हरिंदर के बीच हुई, जिसमें हरिंदर बोल रहा है कि तुम्हारे लिए मैं 21 साल जेल जाने के लिए भी तैयार हूँ, क्या तुम मेरा इंतज़ार करोगी? लगातार दोस्तों से जानकारी जुटाने के बाद पुलिस को ये भी पता चलता है कि harinder shoker भी मुंडल को पसंद करता था। सारे सबूतों को court में पेश किया जाता है और ये साबित हो जाता है harinder shoker और darren peter ने ही उसे मारा है। और क्योंकि हरिंदर गगनदीप से बहुत दुबला पतला था, शायद वो अकेले उसके साथ कम्पीट नहीं कर पाता, इसीलिए हरिंदर ने एक क्रिमिनल रिकॉर्ड वाले darren peter को कुछ पैसों के लिए अपने साथ प्लान में शामिल कर लिया। इसके बाद harinder shoker को 22 साल की, darren peter को 12 साल की और mundill mahil को 6 साल की सज़ा सुनाई जाती है। मुंडल ने ये 6 साल की सज़ा सिर्फ 3 साल काटी और 2014 में बाहर आ गई। और इस केस की रिसर्च करते हुए मुझे बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें मिली। जेल से आने के बाद mundill mahil ने 2014 में अपना एक यूट्यूब चैनल खोला। इसके बाद उसने अपनी पढ़ाई पूरी करी और शादी कर ली। अब वो अपनी एक बहुत अच्छी ज़िंदगी बिता रही है और मुंडल ने जिससे शादी करी वो रेड ब्रिज एरिया का 2019 में मेयर बना।
जिसके बाद गगनदीप की बहन amandeep ने एक पिटीशन डाली जिसमें बहुत सारे लोगों ने उसको सपोर्ट किया। इतना पॉलिटिकल प्रेशर आया और mundill mahil के पति को अपनी पोजीशन से इस्तीफा देना पड़ा। वेल, इस पूरे केस में मुझे पर्सनली सिर्फ ये कहना है कि mundill mahil ने गगनदीप के बारे में जो कुछ भी कहा उसको टेस्टिफाई करने के लिए गगनदीप अब हमारे बीच नहीं है। तो कोई क्रिमिनल अपने आप को बचाने के लिए कोई भी थ्योरी बना सकता है। जब मैं इस केस की रिसर्च कर रही थी तो मुझे कुछ क्रूशियल इन्फॉर्मेशन भी मिली। गगनदीप के कुछ दोस्तों का ये कहना था कि मुंडल और हरिंदर ने मिलकर गगनदीप से काफ़ी सारा पैसा लिया था
That Gagandeep did actually loan her quite a lot of money, maybe in the excess.
और court हमसे ज़्यादा कैपेबल है डिसाइड करने में कि किसको कितनी सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन मेरे कुछ सवाल हैं। जब उस घर में आठ लड़कियाँ रह रही थीं और गगनदीप रात को रुका हुआ था और एग्ज़ाम्स चल रहे थे तो बाकी लड़कियाँ भी पढ़ रही होंगी, मुंडल क्यों नहीं चिल्लाई? तभी गगनदीप के दो चांटे क्यों नहीं लगाए? छः महीने बाद उसको दो चांटे के लिए क्यों बुलाया? लेकिन अगर मान लें कि गगनदीप ने मुंडल के साथ बदतमीज़ी करने की कोशिश की थी तो उसका सोल्यूशन ये बिल्कुल नहीं है कि मुंडल ही जेल चली जाए। अगर आपको कुछ और नई चीज़ लगती है या मेरी कोई बात सही या गलत लगती है तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि ये केस काफ़ी अलग-अलग एंगल से देखा जा सकता है। अगर आपको क्राइम की स्टोरीज़ पसंद है और क्योंकि क्राइम की स्टोरीज़ हमें सतर्क करती हैं और हमें कुछ नया ही बता के जाती हैं, तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।